आप देख रहे हैं समाचार एजेंसी ऑफ इंडिया में साई न्यूज।
नमस्कार दोस्तों, समाचार एजेंसी ऑफ इंडिया की साई न्यूज़ में एक बार फिर आपका स्वागत है। वर्ष 2024 में RakshaBandhan का त्यौहार अब बहुत कम समय बचा है। श्रावण के अंतिम सोमवार 19 अगस्त 2024 को RakshaBandhan का त्यौहार मनाया जाएगा। समाचार एजेंसी ऑफ इंडिया की साई न्यूज़ के लिए अखिलेश दुबे की रिपोर्ट। RakshaBandhan को लेकर शिव की नगरी में राखी के बाजार सज चुके हैं। मुख्य बाजार बुधवारी सहित जहां पर भी बारापत्थर, भैरवगंज, बरघाट रोड, डूंडा सिवनी, छिंदवाड़ा नाका, हर जगह राखी के बाजार धीरे धीरे सजना आरंभ हो गए हैं। ये जो नज़ारा आप देख रहे हैं ये मुख्य बाजार बुधवारी का हम आपको नज़ारा दिखा रहे हैं समाचार एजेंसी ऑफ इंडिया की साई न्यूज़ के लिए अखिलेश दुबे की रिपोर्ट। दरअसल हम आपको ये बता रहे हैं कि RakshaBandhan का त्यौहार, राखी का त्यौहार इस साल 19 अगस्त को मनाया जाएगा। RakshaBandhan का पर्व सभी बहनों के लिए बेहद खास होता है। इस दिन बहनें भाई की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधती हैं और उसकी लंबी आयु की कामना करती हैं। इस दौरान भाई भी अपनी बहन को रक्षा का वचन देता है और क्षमता के अनुसार, उसकी जो क्षमता है होती है उसके अनुसार उसे उपहार देता है। भारत में राखी के पवित्र पर्व को बहुत ज़्यादा धूमधाम से मनाया जाता है। माना जाता है कि इससे रिश्तों में मिठास, विश्वास और प्रेम बढ़ता है। इसे रिश्तों, मिठास, विश्वास और प्रेम को बढ़ाने वाला पर्व माना गया है। इसे हर साल श्रावण मास की पूर्णिमा के दिन, जिस दिन श्रावण मास समाप्त होता है, उस दिन मनाया जाता है। इस साल 19 अगस्त 2024 को RakshaBandhan मनाया जा रहा है। इस दिन सर्वार्थ सिद्ध योग, रवि योग, शोभन योग और श्रवण नक्षत्र का महासंयोग बन रहा है। माना जाता है कि इस योग में राखी बांधने से रिश्तों में मधुरता बनी रहती है। इस साल RakshaBandhan पर भद्रा काल का साया भी रहेगा। इस काल में राखी बांधना अशुभ माना जाता है। जो जानकार विद्वान बताते हैं वो हम आपको बता रहे हैं। भद्रा काल का समय जानकारों के अनुसार इस साल भद्रा सुबह 5:53 से आरंभ होगी और दोपहर 1:32 पर समाप्त होगी। समाचार एजेंसी ऑफ इंडिया की साई न्यूज़ के लिए अखिलेश दुबे की रिपोर्ट।
राखी बांधने के मुहूर्त के संबंध में विद्वानों का मत है कि पंचांग के अनुसार इस साल राखी बांधने का शुभ मुहूर्त 19 अगस्त को दोपहर 1:30, 1:30 बजे से रात्रि 9 बजे तक 9:07 तक रहेगा। इस मुहूर्त में राखी बांधी जा सकती है बहनों के द्वारा भाइयों को। राखी बांधने की विधि के बारे में विद्वानों का कहना है कि भाई की कलाई पर राखी हमेशा सही विधि से बांधना चाहिए। इस दौरान सबसे पहले भाई को रोली अक्षत का टीका लगाया जाना चाहिए, फिर भाई के दाहिने हाथ में कलाई पर राखी बांधी जाए, उसके बाद उसे मिष्ठान खिलाए जाएं, इसके बाद भाई की आरती उतारी जाए और उसके सुखी जीवन की कामना की जाए। वहीं दूसरी ओर राखी बंधवाने के बाद भाई के द्वारा अपने बहनों के चरणों का स्पर्श करना चाहिए और यथासंभव जो उनकी अपनी सामर्थ्य है उस सामर्थ्य के अनुसार बहनों को उपहार भी देना चाहिए। और RakshaBandhan का मंत्र येन बुद्धो बलिराजा दानवेंद्रो महाबलः तेन त्वाम प्रतिबद्धानामि रक्षे माचल माचलः, यह उसका एक मंत्र बताया है विद्वानों के द्वारा। समाचार एजेंसी ऑफ इंडिया की साई न्यूज़ के लिए अखिलेश दुबे की रिपोर्ट। ये आप देख रहे हैं, यहाँ पर नज़ारा हम आपको दिखा रहे हैं, बुधवारी बाजार का नज़ारा और विभिन्न राखियों का भी हम आपको इस दौरान बता रहे हैं कि ये पहले की चित्र फोटो आपको हम दिखा रहे हैं पिछले सालों के, पर ये देखिए यहाँ पर बुधवारी बाजार में राखी का बाजार सज चुका है। हालांकि फिलहाल राखी का बाजार सजने के बाद भी बाजार में अभी रौनक नहीं आई है, ये कहना है व्यापारियों का। व्यापारियों के अनुसार अभी तक राखी का बाजार गुलजार नहीं हो पाया है। दरअसल ये भी माना जा रहा है कि माह के बीच में दूसरे पखवाड़े में ये राखी का त्यौहार आ रहा है, जिसके चलते लोगों का वेतन, इस तरीके की मान्यता है कि लोगों का वेतन पहले पखवाड़े में ही आधे से ज़्यादा खर्च हो जाता है। बहरहाल जो भी हो, राखियाँ यहाँ सजी हुई आपको नज़र आ रही होंगी। राखियाँ, तरह तरह की राखियाँ, और यहाँ पर बाजार को आप देख रहे होंगे। शिव की नगरी का ये बाजार हम आपको दिखा रहे हैं। कितने तरह की राखियाँ यहाँ आपको दिखाई दे रही होंगी। बच्चों को लुभाने के लिए भी तरह तरह के कार्टून बनी, तरह तरह के चित्रों की राखियाँ भी आपको दिखाई दे रही होंगी। ये देखिए, ये शनिवार का हम आपको नज़ारा दिखा रहे हैं, इसलिए यहाँ पर शनिवार को बाजार यद्यपि शनिवार को बंद रहते हैं, पर चूंकि राखी का त्यौहार है इसलिए राखी के त्यौहार के लिए व्यापारियों के द्वारा अपने प्रतिष्ठान यहाँ खोल कर रखे हुए हैं और राखियाँ सजी हुई आपको यहाँ पर नज़र आ रही होंगी। समाचार एजेंसी ऑफ इंडिया की साई न्यूज़ के लिए अखिलेश दुबे की रिपोर्ट। भाई और बहन के पवित्र रिश्ते का एक बहुत अच्छा त्यौहार माना जाता है RakshaBandhan. श्रावण मास जैसे ही समाप्त होता है वैसे ही राखी का त्यौहार मनाया जाता है। श्रावण मास की पूर्णिमा को और राखी का त्यौहार RakshaBandhan के रूप में मनाया जाता है। 2024 जो वर्तमान में चल रहा है, इस साल राखी का त्यौहार 19 अगस्त को मनाया जा रहा है। राखी की विधि विधान क्या है, इस बारे में हम आपको पृथक से जानकारी अलग खबर में देंगे। फिलहाल आपसे इजाज़त लेना चाहेंगे अखिलेश दुबे की इस रिपोर्ट के साथ। हम और नई जानकारी लेकर हाजिर होंगे। फिलहाल इजाज़त लेना चाहेंगे। जय हिंद।